जब घड़ी का कांटा करता है चार बजे का इशारा तो खबरों से हाई हो जाता है पारा। क्यों? क्योंकि चार बजे हम चक्रव्यूह के साथ आपके सामने पेश होते हैं और चार ऐसे लोगों को चक्रव्यूह के चक्र में फंसाते हैं जिनकी पोल पट्टी सुनकर हर कोई हैरान हो जाए। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। आज चक्रव्यूह के चक्र में फंसे हैं दंगा करने वाले किसान, Haldwani हिंसा का mastermind सपा नेता Azam Khan और सपा नेता Irfan Solanki. इन सभी का आज सारा काला चिट्ठा आपके सामने खोलते हैं और एक एक करके बताते हैं इन सभी की करतूतें। पहली खबर में बात प्रदर्शन कर रहे किसानों की, जिस पर तगड़ा एक्शन हुआ है और किसानों की हवा टाइट हो गई है। Kisan Andolan के नाम पर जिस तरह उग्र प्रदर्शनकारियों द्वारा सरकारी संपत्तियों को नुकसान पहुंचाने का काम किया जा रहा है, उसे देखते हुए हरियाणा की Ambala Police ने सख्त कदम उठाया है। Ambala Police ने कहा है कि सरकारी संपत्ति के नुकसान की भरपाई इन्हीं आंदोलनकारियों की संपत्ति से की जाएगी। इसके लिए संपत्ति की कुर्की और बैंक खातों को सीज करने की कार्रवाई शुरू कर दी गई है। इसके अलावा किसान संगठन के पदाधिकारी के खिलाफ और भी सख्त एक्शन लेने की बात भी पुलिस कह रही है। जहां 22 फरवरी 2024 को जारी प्रेस नोट में Ambala Police ने कहा कि 13 फरवरी 2024 से किसान संगठनों द्वारा किसानों द्वारा दिल्ली कूच को लेकर शंभू बॉर्डर पर लगे बैरिकेड्स को तोड़ने के लगातार प्रयास किए जा रहे हैं और पुलिस प्रशासन पर पत्थरबाजी और हुड़दंगबाजी करके कानून व्यवस्था बिगाड़ने की कोशिश भी हो रही है। इन सबसे सरकारी और प्राइवेट कंपनियों को काफी नुकसान पहुंचा है। पुलिस ने कहा है कि वो अब आंदोलनकारियों द्वारा सरकारी और प्राइवेट संपत्ति को पहुंचाए गए नुकसान का आकलन कर रही है। सबकी भरपाई इन्हीं आंदोलनकारियों की संपत्ति और बैंक खातों को सीज करके किया जाएगा। पुलिस की माने तो उन्होंने इस संबंध में पहले ही सूचित किया था कि अगर सरकारी संपत्ति को नुकसान हुआ तो वो ये कार्रवाई करेंगे। हालांकि पिछले कुछ दिनों में फिर भी ये घटनाएं सामने आ रही हैं, जिसके बाद पुलिस ने ये नोट जारी किया है। यह भी जानकारी सामने आई है कि Ambala Police की तरफ से भारतीय किसान यूनियन शहीद भगत सिंह के राष्ट्रीय अध्यक्ष और किसान मजदूर मोर्चा के सदस्य अमरजीत सिंह मोहड़ी के घर पर पुलिस का नोटिस चस्पा किया गया है। इसमें लिखा गया है कि अमरजीत सिंह उस प्रदर्शन में अहम भूमिका में है जो अब उग्र हो रहा है। अगर प्रदर्शनकारी सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाते हैं तो फिर मोहड़ी की संपत्ति से भी भरपाई की जा सकती है।
अगली खबर में बात Haldwani हिंसा के mastermind Abdul Malik की। पुलिस ने फरार वांटेड Abdul Malik और अब्दुल मोईद की मुश्किलें बढ़ाने का काम किया है। यूपी, दिल्ली, हरियाणा और कई राज्यों में पुलिस की कई टीमें मलिक को पकड़ने के लिए दबिश दे रही है, लेकिन पुलिस के हाथ अभी तक कुछ सफलता हाथ नहीं लगी। फरार मलिक और उसके बेटे मोहित को पकड़ने के लिए पुलिस जल्द ही इनाम घोषित कर सकती है। पुलिस सूत्रों की बात माने तो Abdul Malik के साथ साथ उसके रिश्तेदारों और परिचितों की कुंडली को खंगालना भी पुलिस ने शुरू कर दिया है। वहीं आपको बता दें कि बनभूलपुरा हिंसा मामले में mastermind बताए जा रहे Abdul Malik और उसके बेटे अब्दुल मोईद को पुलिस वांटेड घोषित कर चुकी है। साथ ही साथ इनकी संपत्ति कुर्क करने की भी कार्रवाई पुलिस ने पूरी कर ली है। वहीं हिंसा के तेरह दिन बाद भी पुलिस के पास मलिक और मोईद के बारे में कोई भी सुराग हाथ नहीं लगा है। वहीं पुलिस सूत्रों के मुताबिक मलिक का mobile भी बंद है, जिसकी वजह से लोकेशन का पता नहीं चल रहा है। ऐसे में पुलिस को शक है कि कहीं वो किसी और mobile का इस्तेमाल तो नहीं कर रहे और सिम कार्ड बदलकर उसका इस्तेमाल कर रहे हो। फिलहाल पुलिस जांच कर रही है। पुलिस हर वो तरीका अपना रही है जिससे मलिक को जल्द गिरफ्तार किया जा सके। इसके लिए पुलिस ने मलिक के रिश्तेदारों और परिचितों की कुंडली खंगालना शुरू कर दिया है। वहीं उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, हरियाणा तमाम राज्यों में उसकी तलाश हो रही है। साथ ही साथ हल्द्वानी, बरेली, दिल्ली और हरियाणा में दबिश के साथ साथ सर्विलांसिंग भी की जा रही है। एसएसपी पीएन नारायण मीणा ने बताया कि Abdul Malik के साथ साथ चारों वांटेड की धरपकड़ के लिए दबिशें जारी हैं। उधर कर्फ्यू मुक्त बनभूलपुरा में तैनात रहेगा फोर्स। हल्द्वानी के बनभूलपुरा से कर्फ्यू पूरी तरह से हटा दिया गया है, लेकिन अभी भी पैरामिलिट्री का पहरा कुछ दिन रहेगा। हालांकि पैरामिलिट्री की कुछ कंपनी वापस भेज दी गई है। शुक्रवार के बाद हालात बिल्कुल सामान्य हो जाएंगे। तीसरी खबर Azam Khan से जुड़ी हुई है, जहां Azam Khan की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है। वो घुटने टेक कर रोने पर मजबूर हो गए हैं, क्योंकि Allahabad High Court ने बड़ा आदेश दे दिया है। जेल में बंद Azam Khan के मौलाना मोहम्मद अली जौहर ट्रस्ट के बैंक खाते सीज किए जाने के मामले में Allahabad High Court ने रामपुर के जिला सहकारी बैंक को छह हफ्ते में फैसला लेने का आदेश दे दिया है। अदालत ने जिला सहकारी बैंक को छह हफ्ते का समय दूसरी बार दिया है। हाईकोर्ट ने अपने फैसले में यह भी कहा है कि जिला सहकारी बैंक को अपने फैसले की जानकारी जौहर ट्रस्ट को भी देनी होगी। जस्टिस विकास बुधवार की सिंगल बेंच ने ये आदेश जौहर ट्रस्ट द्वारा दाखिल की गई अवमानना याचिका पर सुनवाई करते हुए पारित किया है। अदालत ने अपने फैसले में कहा कि court इस बारे में जिला सहकारी बैंक को नोटिस जारी करने के बजाय उसे पिछले साल दिसंबर महीने में दिए गए आदेश का अनुपालन करने के लिए छह महीने का अतिरिक्त समय दे रहा है।
अगर बैंक इन छह हफ्तों में भी आदेश का अनुपालन नहीं करती है तो ट्रस्ट को दोबारा अवमानना याचिका दाखिल करने की छूट रहेगी। मतलब है कि सपा नेता Azam Khan के जौहर ट्रस्ट ने रामपुर में जौहर यूनिवर्सिटी कैंपस में संचालित हो रही जिला सहकारी बैंक की शाखा में कई अकाउंट खोल रखे थे। सहकारी बैंक ने ट्रस्ट के इन Bank Account's को बचत खाता मानते हुए लाखों रुपए के ब्याज का भुगतान किया था, जबकि नियम के मुताबिक ऐसा नहीं हो सकता है। इस पर भाजपा विधायक आकाश सक्सेना ने शिकायत की थी। जांच में आरोप सही पाए जाने पर बैंक के कई अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई भी हुई थी। मामले का खुलासा होने पर जिला सहकारी बैंक ने Azam Khan के ट्रस्ट के बैंक खातों को सीज कर दिया था। बैंक के इस फैसले को पिछले साल Allahabad High Court में अर्जी दाखिल करके चुनौती दी गई थी। Allahabad High Court ने दिसंबर महीने में बैंक को यह आदेश दिया था कि वो जौहर ट्रस्ट के पक्ष को सुनकर नए सिरे से फैसला ले। बैंक द्वारा कोई फैसला नहीं लिए जाने पर हाई कोर्ट में अवमानना याचिका दाखिल की गई थी। अदालत ने याचिका को निस्तारित कर दिया है। आखिरी खबर में बात Samajwadi Party को लगे तगड़े झटके की। क्यों? क्योंकि रामपुर के एमपी एमएलए कोर्ट ने जेल में बंद Samajwadi Party के विधायक Irfan Solanki को Rajya Sabha चुनाव में मतदान की अनुमति देने से इनकार कर दिया है। Irfan Solanki ने Rajya Sabha चुनाव में वोट डालने की याचिका लगाई थी। आगामी 27 फरवरी को Rajya Sabha के लिए मतदान होने वाला है, लेकिन कोर्ट ने उन्हें इसकी अनुमति नहीं दी है। ऐसे में वो वोट करने से वंचित रह सकते हैं। ये Samajwadi Party के लिए भी बड़ा झटका माना जा रहा है। वहीं आपको बता दें कि Irfan Solanki कानपुर से Samajwadi Party के विधायक हैं और कई मामलों में फिलहाल जेल में बंद है। Irfan Solanki की ओर से याचिका ये लगाई गई थी कि उन्हें 27 फरवरी को होने वाले मतदान में हिस्सा लेने की अनुमति दी जाए, लेकिन जानकारी के मुताबिक उन्होंने इसके अवज में किसी भी सेक्शन का उल्लेख नहीं किया था। जहां समाजवादी की पार्टी की ओर से ये तर्क दिया गया कि जिस तरह से झारखंड में पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को वोटिंग में शामिल होने की अनुमति दी गई थी, उसी प्रकार Irfan Solanki को भी Rajya Sabha चुनाव के मतदान में हिस्सा लेने दिया जाए। लेकिन अभियोजन पक्ष की ओर से Irfan Solanki की याचिका को लेकर यह सवाल उठाया गया कि उनके प्रार्थना पत्र में पैरोल या शॉर्ट टर्म बेल की गुजारिश की गई है, लेकिन माननीय कोर्ट को इसका अधिकार नहीं है। इसके बाद कोर्ट ने इरफान की याचिका को खारिज कर दिया। कानून के जानकार भास्कर मिश्रा के मुताबिक Irfan Solanki अगर चाहें तो ऊपरी अदालत का रुख कर सकते हैं। हालांकि उनका ये भी कहना है कि परिस्थितियां बताती हैं कि उन्हें ऊपरी अदालत से भी अनुमति मिलना आसान नहीं है, क्योंकि जो अंडर ट्रायल और जेल में बंद होते हैं उनको किसी भी चुनाव में भाग लेने का अधिकार नहीं होता। जेल में बंद सपा विधायक Irfan Solanki पर कई केस दर्ज हैं। उन पर झोपड़ियों में आग लगाने, फर्जी आधार कार्ड पर हवाई यात्रा करने, रंगदारी मांगने, जमीन पर कब्जा करने, पुलिस के साथ गलत व्यवहार करने के साथ ही आचार संहिता का उल्लंघन करने का भी केस दर्ज है। कुल मिलाकर उनके ऊपर सत्रह केस दर्ज हैं। इरफान के हथियारों के लाइसेंस को रद्द कर दिया जा चुका है। उनके और उनके करीबियों की करीब दो सौ करोड़ की संपत्ति जब्त की जा चुकी है।
आज हमने देखा कैसे चक्रव्यूह के चक्र में दंगा करने वाले किसान, Haldwani हिंसा का mastermind सपा नेता Azam Khan और सपा नेता Irfan Solanki फंसे और उनकी पूरी पोल पट्टी खुलकर सबके सामने आ गई। चक्रव्यूह में फिलहाल के लिए इतना ही, फिर पेश होंगे सनसनीखेज खुलासों के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV uttar pradesh। नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV uttar pradesh.